भारत के साथ ही दुनिया के कई देशों में लगबग प्रत्य एक दिन अलग-अलग कमनी की बाइक और काल नोच होती रहती है हमारे देश में ज्यादा तर लोग अब पेट्रोल इंजन के मुकाबले इलेक्रिक इंजन के साथ वहान खरिदना चाहते हैं सरकार भी इलेक्रिटरी वहानों को बलावा देने के लिए इस पर सबस्री दे रही है इससी को चलते केलिफोर्निया के इस्टार्य कमनी जोटो ने सेल्फ एस्टेविलाइजिंग इलेक्रिक स्कूरर पेश किया है यह स्कूरर दुसरे इसकूरर से काफी अलग है कमरीन इसे X Auto Generation 1 नाम दिया है ये स्कूरर दिखने में भी स्मार और चलने में भी स्मार लगती है इस स्कूरर की खासेत यह है कि यह खुद अपना बेलेंस बनाता है इसमें थ्रीविल लगे हुए है जिसकी मदस से आपको पाउंट टिकाने की भी जरूरत नहीं पलती X Auto Gen 1 ब्यादी अनुखे डिजाइन वाले इलेक्रिक स्कूर है इस इलेक्रिक स्कूर की खास बात यह है कि इसमें तीन पहिये है इसकूर की दूसरी दिल्चस्प बात यह है कि इसे जुकाया जा सकता है और सामनी स्कूरों को वीपरीदे गीरेगा नहीं इस इलेक्रिक स्कूर का मुख्य आकरसन पीछे के दो पहिये है यह राइडर को अतिरिक्त सपर और भेतर इस्तिता प्रदान करता है यह तीन पहिये होला टेल्टिंग स्कूर है टेल्टिंग स्कूर का मतलब इसके पहिये किसी भी तरह के सर्फेस पर आसाने से दोलने में सक्षम है बले स्कूर का एक पहिया किसी उच्चे इस्तान पर हो और अन्या पहिये नीचे हो एसी दाशा में इसकूटर में लगे हुए सस्पेंसन पूरी तरह से टेल्ट यानी मुड जाते हैं जिससे इसकूटर बीना अपना संतुरन बिगाले आगे बलता रहता है इसकूटर में इस्तेमाल की गई तक्निक दिल्चस्प है और पीछे का सस्पेंसन सेटप की सी भी प्रकार की सडकों के लिए अनुकूल है एक्स ओटो का पैटन थ्रिविलर टेल्टिंग डिजाइन इंक्रिडेबल परफोर्मेस को बनाय रखते हुए दो पईया स्कूटर पर सिकूरिटी बढ़ाता है इसकूटर की टोबी स्पीट 45 MPH है और इसमें इंक्रिडेबल कोर्निंग शमता है एक्स ओटे स्कूटर दो अलगलग यूनिक कलर ग्रे वर स्काइब बुलू में आता है आप जहां भी सवारी कर रहे हैं लोगों का ध्यान आकरसित करेंगे पावर ओर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसकूटर में 6000 ओट की हाई पावर मोटर दी गई है इसकी मोटर को पावर देने के लिए 4.3 किलो वाट अवर के टू रिमोबल लिथेमाइन बेर्टरी दी गई है जिसे एक बार फुल चार्ज करके 145 किलोमेटर तक नोन्स्टो बराइड ले सकते हो इसकी बेर्टरी को चार्ज होने में 5 घंटे का समय लगता है एक सोटो इसकूटर को 72 केजी की टोब इसपिर से चला सकते हो इसमें आपको स्टेप शेप LED हेडलेंप, LED डेटाइम रणिंग लाइट, LED टेल लाइट और LED इंडिकेटर दिये गए है लोडिंग केपिसिटी की बात करें तो ये सकूटर 160 केजी का मेक्जीम मलब उठा सकती है एक सोटो स्कूटर के फ्रंड वा रेयर में डिस ब्रेक दिये गए है, स्कूटर को reverse में भी चला सकते हो इसकैलाव स्कूटर में डिजिटल डेशबोर दिया गया है जिसमें जरूट की हर चीज देख सकते हो एक सामन यो दोपरी श्कुरर के मुकाबल ये थीवेलर स्कुरडर काफी भेटर वर सन्तूलीत है इस श्कुरर के सबसबड विशेशता ये है कि ये थीवेल होने की वज़े से ये स्कुरर आसाने से सलक पर ड्राइबिंग के दोरण चालो को स्कूरर के गिरने का बिल्कुल भी डर नहीं रहता है अब आप सोच रहे होगे कि भला तीन पॉइयों के रहते हैं स्कूरर को कितना ज़्यादा मोला हैं जमीन की तरफ जुकाया जा सकता है यदि एक सामने तीन पॉइय इसकूरर होता तो ऐसा करना मुश्किल बरा होता लेकि इसकूरर को स्पोर्ट बाइक की तरह असन से मोड़ सकते हैं इतना ही नहीं स्धाट डुलिध टील्ध अठेक्णिक की मदशन से आप इसकूरर के एक पहियों को किसी उच्छी जगा पर भी आसनी से चढ़ा सकते हैं या फिल आप इसकूरर को किसी गड़्डे से भी कुदा सकते हैं इस दोरह ये टिल्द दखने की आपकी ड्राइविंग में पूरी मदद करेगी आपको ड्राइविंग में किसी भी प्रकार के कोई दिकत नहीं आएगी चाहे रास्ता कितना भी खराब क्यों नहों इस कुरूर के तीनों पर ये रोड पर अच्छी पकड़ और प्रदान करता है और ये सब इस हाइडूली टिल्द तक्निक की वज़े से संब्व है इसके अलावा कमरी निस बैक की बोड़ी को भी हदी सकीले से तैयार किया है जो कि राइडर को एक संतुरी ड्राइव के साथ ही स्टारिश लुग भी प्रदान करता है तो दोस्त यह थी